नमस्कार मित्रों, आज की इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं कब एक एग्रीमेंट वैध एग्रीमेंट कहा जाएगा, यानी वैलिड एग्रीमेंट। और भारतीय संविदा अधिनियम 1872 के अनुसार वैध एग्रीमेंट के मुख्य तत्व क्या है। तो चलिए जानने के लिए वीडियो को शुरू से लेकर आखिरी तक अवश्य देखें। और आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें ताकि आगे आने वाली वीडियो के अपडेट्स आपको मिलते रहें। तो शुरुआत होती है कि किसी भी एग्रीमेंट की शुरुआत कैसे होगी। तो किसी भी एग्रीमेंट की शुरुआत होगी दो पक्षकारों से, यानी किसी भी एग्रीमेंट के अस्तित्व में आने के लिए उस एग्रीमेंट में दो पक्षकारों का शामिल होना अति आवश्यक है। भारतीय संविदा अधिनियम 1872 के अनुसार किसी भी एग्रीमेंट के होने के लिए दो पक्षकारों का होना आवश्यक बताया गया है। एग्रीमेंट तभी होगा जब दो लोगों में किसी बात को करने या ना करने की आपसी सहमति या रजामंदी देते हैं और यह सहमति या रजामंदी उस कार्य को करने या ना करने के लिए दी जाती है, तो ऐसी सहमति बिना किसी डर, धमकी, लालच और कपट से दी गई हो या ली गई हो, तभी एक एग्रीमेंट वैध एग्रीमेंट माना जाएगा। एग्रीमेंट में दो पक्षकार कौन होते हैं? ये वे दो पक्षकार हैं जिनको वचनदाता और वचनगृहीता कहा जाता है। वचनदाता कौन है? वचनदाता उस व्यक्ति को कहा जाएगा जो किसी कार्य को करने के लिए या ना करने के लिए प्रस्ताव या वचन व्यक्ति के समक्ष रखता है। वचनगृहीता, वचनगृहीता उस व्यक्ति को कहा जाएगा जो वचनदाता के द्वारा किया गया प्रस्ताव या वचन को स्वीकार करता है। तो बात रही एग्रीमेंट की शुरुआत कब होगी? जब उसमें दो पक्षकार शामिल होंगे, जिसमें से एक वचनदाता यानी प्रस्ताव करता है और दूसरा वचनगृहीता जो उस प्रस्ताव को स्वीकार करता है। अब दूसरा तत्व आता है प्रस्ताव और स्वीकार्यता। एग्रीमेंट तभी होगा जब एक व्यक्ति किसी कार्य को करने या ना करने का प्रस्ताव दूसरे व्यक्ति के सामने रखे और वह दूसरा व्यक्ति इस प्रस्ताव को स्वीकार करे, तभी एग्रीमेंट कहा जाएगा और एग्रीमेंट की शुरुआत होगी। उदाहरण के माध्यम से समझेंगे।
का अपना मकान पचास लाख रुपए में बेचने के लिए खा के समक्ष प्रस्ताव रखता है और खा इस प्रस्ताव को स्वीकार करता है। जहाँ खा इस प्रस्ताव को स्वीकार करता है कि वह का के मकान को पचास लाख रुपए में खरीदने को तैयार है, तो कहा जाएगा कि एक व्यक्ति ने प्रस्ताव किया और दूसरे ने उसके प्रस्ताव को स्वीकार किया। तीसरा तत्व है एग्रीमेंट। एग्रीमेंट से यहाँ यह मतलब है कि जब एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति के समक्ष प्रस्ताव रखता है और दूसरा व्यक्ति उस प्रस्ताव को स्वीकार करता है, तो ऐसे में दोनों पक्षकारों के बीच एक करार होता है। जैसे का अपना घर एक लाख रुपए में खा को बेचने के लिए उसके समक्ष प्रस्ताव रखता है और खा इस प्रस्ताव को स्वीकार कर लेता है, तो ऐसे करार को एग्रीमेंट कहा जाएगा। चौथा तत्व है वैध एग्रीमेंट यानी वैलिड एग्रीमेंट या लीगल एग्रीमेंट। एग्रीमेंट के लिए ध्यान देने वाली बात या अति आवश्यक होती है कि जो भी एग्रीमेंट किए जाएं वो कानूनी रूप से वैध होने चाहिए। यहाँ कानूनी रूप से वैध का अर्थ एग्रीमेंट लीगल होना चाहिए, ना कि इलीगल। यदि कोई भी एग्रीमेंट गैर कानूनी हुआ तो वह शून्य एग्रीमेंट कहा जाएगा, यानी वाइड एग्रीमेंट, जिसका कानून की नज़रों में कोई वैधानिक अस्तित्व नहीं रहेगा। यानी एग्रीमेंट वही एग्रीमेंट मान्य होगा जो कि वैध एग्रीमेंट हो, यानी लीगल एग्रीमेंट। पांचवा तत्व है प्रतिफल यानी कंसिडरेशन। एग्रीमेंट में प्रतिफल की महत्वपूर्ण भूमिका होती है। प्रतिफल का मतलब हुआ कि किसी वस्तु के बदले में मिलने वाला धन या अन्य मूल्यवान वस्तु। इसको हम आपको एक बहुत ही अच्छे और आसान से उदाहरण में के माध्यम से समझाने वाले हैं। का ने खा के समक्ष यह प्रस्ताव रखा कि वह अपनी बाइक दस हजार रुपये में बेचेगा। यदि इस बाइक के प्रस्ताव को खा स्वीकार कर लेता है और बाइक को खरीद कर का को दस हजार रुपये देता है, तो यहाँ दिए गए दस हजार रुपये का मतलब हुआ प्रतिफल, जो कि का को बाइक बेचने पर खा के द्वारा मिला। आपसी सहमति। एग्रीमेंट को वैध एग्रीमेंट बनाने के लिए दोनों पक्षकारों की आपसी सहमति का होना अति आवश्यक है और यह बहुत ही जरूरी होता है। जब दो पक्षकारों के मध्य किसी बात को कहने मतलब करने या न करने का करार हो रहा हो, तो उस करार को करने या न करने के लिए दोनों पक्षकारों का आपस में सहमत होना जरूरी है। एग्रीमेंट के लिए दी गई सहमति स्वतंत्र होनी चाहिए।
भारतीय संविधान अधिनियम के अनुसार कोई भी ऐसी सहमति सहमति नहीं मानी जाएगी यदि उसमें ये तत्व शामिल हैं, जैसे धारा पंद्रह के तहत प्रपीड़न द्वारा सहमति प्राप्त करना, धारा सोलह अनुचित प्रभाव द्वारा सहमति प्राप्त करना, धारा अट्ठारह कपट द्वारा सहमति प्राप्त करना, धारा अट्ठारह बहकावे द्वारा सहमति प्राप्त करना। तो जो सहमति होगी एग्रीमेंट के लिए वह स्वतंत्र सहमति होनी चाहिए, ना कि डराकर, धमकाकर, बेवकूफ़ बनाकर या जालसाजी करके या कपट द्वारा या अनुचित प्रभाव द्वारा। अब सातवां तत्व आता है एग्रीमेंट के लिए क्षमता यानी कैपेसिटी। एग्रीमेंट करने के लिए व्यक्ति का सक्षम होना बहुत आवश्यक होता है। यहाँ सक्षम का मतलब यह है कि जिन दो पक्षकारों के मध्य एग्रीमेंट होने जा रहा है उन दोनों का मानसिक और शारीरिक रूप से स्वस्थ होना अति आवश्यक है। जब व्यक्ति मानसिक रूप से स्वस्थ होगा तो वह एग्रीमेंट और एग्रीमेंट में लिखित बातों को अच्छी तरह से समझकर ही उस पर अपने हस्ताक्षर करेगा। जो व्यक्ति मानसिक रूप से स्वस्थ नहीं है वह एग्रीमेंट के किसी भी पहलू को ना समझ सकेगा और ना उस पर विचार करने योग्य होगा। तो ऐसे में किसी भी एग्रीमेंट के लिए दोनों पक्षकारों का मानसिक और शारीरिक रूप से स्वस्थ होना अति आवश्यक होना है, जो कि एग्रीमेंट के लिए उनको कैपेबल बनाता है यानी सक्षम बनाता है। आठवां तत्व है वयस्क। एग्रीमेंट के लिए व्यक्ति का वयस्क होना अति आवश्यक है। वयस्क व्यक्ति उस व्यक्ति को कहा जाता है जिसने 18 वर्ष की आयु पूर्ण कर ली है। एग्रीमेंट के लिए वयस्क होना इसलिए आवश्यक है क्योंकि वयस्क एक ऐसी उम्र होती है जिसमें व्यक्ति अपने अच्छे और बुरे को समझता है और उसका मानसिक विकास इस हद तक हो जाता है कि वह उस हर एक बात को अच्छे से समझने लग जाता है कि क्या सही है, क्या गलत है, वर्तमान भविष्य में इसका क्या असर होना है। वयस्क एग्रीमेंट में लिखी उस बात को अच्छी तरह सूझबूझ के साथ पढ़ता है और उसको समझता है कि एग्रीमेंट में लिखी बात सही है या गलत है। तो एग्रीमेंट के लिए वयस्क होना जरूरी है, यानी मेजर होना। एग्रीमेंट का आखिरी तत्व है एग्रीमेंट का लिखित होना, यानी एग्रीमेंट का रिटर्न में होना। वैध एग्रीमेंट के लिए उसका लिखित होना अति आवश्यक है, जो कि किसी भी एग्रीमेंट को वैध बनाता है, जो कि कानून की नज़रों में वैध होने की वैधानिक अस्तित्व रखता है।
एग्रीमेंट का लिखित में होना एक साक्ष्य होता है, जो कि दो पक्षकारों के मध्य किसी बात को करने या ना करने के लिए लिखित करार होता है। एग्रीमेंट का लिखित होना इसलिए भी आवश्यक है कि जब दो पक्षकारों के मध्य किसी बात को करने या ना करने का करार होता है, उस करार से संबंधित वह हर एक बात लिखित होती है। यदि करार होने के बाद किसी बात को लेकर इन दो पक्षों के मध्य कोई विवाद उत्पन्न होता है या होने की संभावना होती है, तो ऐसे में इसी लिखित एग्रीमेंट को आधार मानकर इसमें लिखी शर्तों के अनुसार विवाद का समाधान किया जा सकता है। तो बात रही किसी भी एग्रीमेंट का लिखित होना क्यों आवश्यक है, यह आपने जान लिया। और एग्रीमेंट वैध तभी होगा जब वह लिखित में होगा। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हमने जाना कि कब एक एग्रीमेंट वैध एग्रीमेंट होगा यानी वैलिड एग्रीमेंट होगा, और वैलिड एग्रीमेंट के आवश्यक तत्व यानी essential elements ऑफ एग्रीमेंट क्या है। तो दोस्तों, ऐसे ही वीडियो के अपडेट्स पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।